नमस्कार दश्को भारा टीवी में आप सभी का स्वागत है बात करें निगर्म चुनाव 2022 को लेकर के सभी पार्टियों ने कमल कसी हुई है मगर कॉंग्रेस पार्टी की बात करें संगठन नाम का कोई जमीन पर परिंदा भी नजल नहीं आ रहा हमारे बीच में वरिस कॉंग् ज्यादा गिरा हुआ है नाहीं संगठन में जान है परदेश के अद्धस का पता नहीं चलता कि दिल्ली परदेश कॉंग्रस कमाटी का अद्धस कौन है जैसा कि दिल्ली परदेश कॉंग्रस कमाटी में बड़े बड़े दिगजों को जगा मिलती थी दिल्ली के बेताज बा सब्सक्राइब कोई कारे करता इसने अच्छे डंगते नहीं जानता नहीं वो कहीं छेत्र में आते जाते हमारा यह आग रहा है आला कमान से कि पर दिल्ली सरकार में जिन्होंने पंद्रह वर्ष शीला दिक्षिज्दी के कारेकायल में मंत्री मंदल संभाले उनको पर देश के लाना चाहिए था दिल्ली के कांग्रेस नेता जग्दी स्टाइटलर जो पूर केंद्रिया मंत्री रहे उनको जयना जय जय था अब यह कोई थोड़ी ना है कि मतलब किसी को भी बना तो पर देश अध्यक एक ऐसा होता है जो पूरे संगटन को चला के रखना होता है दिल्ल दिल्ली बहुत बड़ा शेहर है और सबकी निगा दिल्ली पे दिल्ली राजदानी है यहां पर कांग्रेस के नेताओं की कमी नहीं है कारेकरताओं की कमी नहीं है लेकिन नेताओं के साथ जब नेता ऐसा आ जाता है तो कारेकरता पीछे हो जाता है क्योंकि नेता किसी को तब कुछ ने ऐसकता इसमें सब को मिलके चलना होगा तांग खीचने वाले बहुत हैं मैं यह कहता है में यह आंगर्अर्ण के नेता को कवर करते थी आज प्रकाश को एरिया का ही नहीं पता खाने का ना खाने जाए राम बाभु जी की बात आपने उठाई जयपरकाश अगरवाल भी साहीज है जा राध के टैम इतनी दिक्कत होती हैं सडके नहीं हैं कच्चे गाउं हैं वहाँ जाते हैं और पुरा मतलए एरि बहुत हैं हमारे पास जैसे जैसे मुकेश शर्मा से विदायक दबंग राजनिता और उसके साथ सब बोलने की शक्तियों में बीशन शर्मा चोदरी मतिन इमत डाक्टर नरेंदर नाथ और आपका हारुन युसुफ जी कहां है यह चाहरे हैं ना तो यह चाहरे हैं उनकी दिल् रहा हुआ हम कांगरेस के लावा कही जा नहीं सकते और दूसरी पार्टी ज्यॉइन करने के लिए हमारे पास भी अने को उफ़र आकर को नहीं जाते हैं ना करते हमें रहना कांगरेस में लेकिन संगतरन को मच्बूत करना बहुँत जडरूरी है धीपक्टी अगर यह हाल र सब्सक्राइब करता और नेता तो वहीं है वह घूमफिर के वहां चले गए उसको महां से आचवाचन मिल गया यहां से टिकट मिल जाएगी उसको महां से मिल गया दीपक जी ऐसे में कॉंग्रेस कैसे मजबूत हो पांस हो जाओ क्या देना चाहेंगी संगठन को मजबूत करने के लिए प्रबारी और प्रदेश का अध्यक्स वह ऐसे रुद्विदार होना चाहिए जो संगठन को जोड के चले सबको साथ लेके चले आज अनिल सब्सक्राइब अब नृस्ट को जोड़ना चाहिए जोए और। ढूंच प्राइक कंग्रेश में सुंख सर्मा सिर्फ के बाद लुक्त मचबूत तो आप मानते हैं कि कॉंग्रिस वाक्सी बिल्कुल होगी चीला दिख्चित जी ने जो पंद्रा साल रही जो जमीन से बिल्कुल उठी थी और बीजेपी सरकार थी सबसे पहले 93 में जब दिल्ली की विदानसभा बनी तो मदलाल खुणाना जी मुख्यमंत्री बनी उसके बास दिख्चित जीनों पंदा साल लगातार दिल्ली को चलाया संगठन के बल पर चलाया दीपल जी अगर संगठन खड़ा हो गया तो निगम में जीतना बिल्कुल निगम में बहुत अच्छी हमें बड़त मिलेगी और इसमें काफी सीट आने की उम्मीद है संगठन के बल पर अभी भी बहुत समय है आज भी अगर समय को हम अपने दंग से प्रयोक करें तो बड़े इच्छी जीट मिलेगी अन्य था आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी का तो यह जी वह केज रिवाज जी अपना जुटे वादे डाइस बिजली लेलो पानी लेलो वह लालत मार है पूरे देश में हिंदू मिस्लुम का उन्होंने चला रखा है उसी भल पर अपना चले जा रही है वह काम वह भी करके राजी नहीं है शेत्र के समस्कते आप देखी रहे होंगे आप भी यहां से गुजर रहे हैं गीटी रोड सड़क खराब पड़ी हुई है नाले भरे पर पानी बढ़ जाता है वहां गंदकी का सामराज्य बन जाता है अभी देखा बारिश के दुवां दिल्ली पानी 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 हो गई हो रही है हर जंगा नालियां टूटी पड़ी है और वह यही कहते हैं अब कराएंगे कोई निगम पार्षद नी कोई विदायक नी सब एक दम अपना और संदे बस्ते में हैं मोदी जी का जैजाकार बोल रहे हैं और अपना नाम चला जा रही है